कलीशय के अंदर ही कलीशय के अंदर ही पर्दे के पीछे हम छुप करके कई लोगों का हम फाइनाइन्शली सपोर्ट कर रहे हैं कलीशय के अंदर की बात कर रहा हूं हमारे कलीशय के अंदर ऐसे कई विश्वासी हैं जिनको प्रॉब्लम हो रहा है हम फाइनाइन्शली उनको स रखमत भलाई कर तो जितना देगा उतना बढ़ेगा तो जितना देगा उतना बढ़ेगा रख रखमत भलाई कर और देते हैं तो दर्द होता है दोगे ना दर्द होगा जब दर्द होगा तो समझ जाना आप आशिशित हो रहे हो मेरी नजर ना पैसों से और इस दुनिया से सबसे बढ़ करके जो परमेश्वर है न मेरी आँखे उस पर लगी रहती है यहुवा तेरे लिए अपने आकाश रुपी उत्तम भंडार को खोल कर तेरी भूमी पर समय पर महीं बरसाया करेगा और तेरी सारे कामों पर आशिच देगा और तू बहुत तेरी जातियों को उधार देगा और किसी से तुझे उधार लेना ना पड़ेगा कितने लोगों समझ में आरा हैं? कितने लोगों समझ में आ रहा है आपको मालों में परमिश्वर की आसीस क्या है आप उधार लोगे नहीं आप उधार दोगे एक को नहीं बहुत तेरी जातियों को बहुत तेरी जातियों को आप उधार दोगे उधार लोगे नहीं आज कई लोगों को मैं देखता हूँ करज म यह परमेश्वर की कर्ज शैतान की ओर से होता है या दखना अगर आज आपकी लाइफ ऐसी है कि उधारी मांग मांग करके आपका घर चल रहा है परिवार चल रहा है आपका बिजनस उधारी से चल रहा है उधारी मांग मांग करके आपकी जिंदकी चल रहे है उधारी मांग म कहता है कि मेरी जब आशीस तेरे उपर आएगी तो तू उधारी मांगने वाला नहीं परंतो तू हजारों जात तू बहुत तेरी जातियों को उधारी देने वाला बन जाएगा देने वाला बनेगा तू तू देने वाला बनेगा तू लेने वाला नहीं तू देने वाला बने है इसलिए मेरे ओपियो आज घू आपना डिल कोल कर ऐधे इते हैं अपना दस्मान सा देते हैं और उससे भी बढ़कर वो कंगालों की सुधी लेते हैं कई लोग तो से बढ़कर करके चरेटी करते हैं वह देते हैं क्यों कि उनके ओपर परमेश्वर की आशीश है इसलिए वो दे रहे है कौन है जो नहीं दे पा रहा है कौन है कि आज जो दे नहीं पा रहा है भेट देने में उनको परिशानी तकलीफ हो रही है हाँ दस्मान से तो बहुत दूर की बात है दसवान्स तो दूर दूर की बात है आज उनको बेटी देने में तकलिफ और ही है ऐसी लाइफ जी रहे हैं आज कई विस्वासी और कई बरसों के विस्वासी है प्रॉबल्म कहा है क्यों ये आसीस है आपकी लाइफ में फलवंत नहीं हो रही जो आसिस के बारे में बता रहा हूं, ये अबरहम की आसिस है, ये अबरहम की आसिस है, ये जो आसिस है ना, मसी येशु में, अबरहम की आसिस है, अन्ने जातियों तक महुँची है, ये अबरहम की आसिस है, क्यों नहीं मिल रही है आसिस, क्यों आप देने वाले नहीं हो, क्य हम हर चीज फेस्बूक में नहीं डालते हर चीज हम नहीं दिखा रहे हैं मैं हर चीज यहां से बोल नहीं रहा हूं बहुत सी चीज़े हैं अभी भी पर्दे के पिछे हम बहुत से लोगों की मदद कर रहे हैं financially बहुत से लोगों की मदद कर रहे हैं मैं यहां से बताता नहीं ह प्रतिफल परमिशर देगा जो तुम गुप्त में करोंगे परमिशर लेकिन आज इसलिए मैं बता रहा हूँ ता कि आप जानो अगर आपके पराशी से तो आप देने वाले हो आपको बता दू हमारे पास मैं सच्चा ही बता रहा हूँ हमारे पास मैं उतना भेट या उतना दस्वान से नहीं आता कि हम करें आपको सच बता रहा हूँ मैं उतना नहीं आता लेकिन परमेश्वर का धनेवाद हो इतना तो आता है कि हमको कमी नहीं होती, लेकिन उतना भी नहीं आता कि हम ये सब करे, लेकिन फिर भी परमिश्वर champion कहता है अगर तू थोड़े में इमानदार है तो मैं तुझे बहुत काधिकारी बनाऊंगा आज तो हम थोड़े में इमानदार नहीं हैं परमिश्वर के सामने परमिश्वर घर का किराया है और ये कार का है फिर ये है ये है अभी बसता नहीं तो तुझे क्या दू तुने अपनी योजणा बना ली तो मेरी योजणा क्या पूरी होगी तरी लाइफ में तुने खुश सोच लिया 2BSK का घर हो मेरी तो इकचा थी कि मैं तुरे को 4BSK का घर देता मेरे से तुपूछ लिया होता तेरी इकचा है क्या कुछ नहीं प्रभू 4-5 लाग कार काफी है मेरे से तो पूछा होता मेरी योजना क्या है तेरी लाइप में अरे भविश्वानी से बताता जो बोल रहा हूँ न ये मेरी टेस्टमनी है ये मेरी टेस्टमनी है तीन बार, तीन अलग-अलग नभियों ने भविश्वानी का एक बड़ी और लगजीरस कार आ रही है तेरे लिए, तेरी मिनिस्ट्री के लिए आप देखोगे येशु मसीच के नाम ने और आपको एक सच्चाई बता दू इतना पैसा नहीं है कि एक बड़ी और लगजीरस कार ले सको अबी, बता रहा हूँ, लेकिन मेरे बाप के पास मैं इतना पैसा है कि मैं ले सकता हूँ, मेरे आस्मानी बाप के पास मैं इतना पैसा है, मैं कुछ भी ले सकता हूँ, मेरे पास नहीं लेकिन मेरे आस्मानी, बाप के पास मैं इतना है ना, वो मेरे से प्यार करता है, मैं कुछ भी मैं ले सकता हूँ मैं, कुछ भी मैं ले सकता हूँ मैं, क्योंकि हमको need है, क्योंकि हम evangelism के लिए जाते हैं, तो हमको किराय से कार करनी पड़ती है, यह कई बारे से होता है कि सामने अलग किराय से कार करता है, इसलिए मैंने परमिश्वर के सामने में रखा, और जब म इसलिए कुछ भी करते हो परमिश्वर से पूछो परमिश्वर का योजना क्या है क्योंकि हमारी बुद्धी छोटी है हम छोटा ही सोचते हैं और छोटा ही प्लान करते हैं लेकिन परमिश्वर की बुद्धी हमारे जैसी नहीं है वो हमारे लिए, अपने बच्चे के लिए, अपने बेटे, अपने संतान के लिए, अपने जैसा प्लान करता है, बड़ा, अपने सेसा, उद्दम, उद्दम से उद्दम प्लान करता है वो, लेकिन हमारा विश्वास छोटा है, हमारी बुद्धी सोटी है, हमारे विचार सोट हमारे समझ छोटा है इसलिए हम दिमांड भी छोटा करते यह कई बार अपने प्लान में हम कुछ ऐसा कर जाते हैं छोटा सा उसमें भी हमको तकलीफ होती है फिर financially कित्तों को समझ में आ रहा है कित्तों को समझ में आ रहा है हलेलुई यहाँ आपको समझ में आ रहा है अपने विश्वास को बढ़ा करो चर्च आप उधारी लेने वाले नहीं आप देने वाले बन जाओगे बहुत तेरी जात्यों का उधार देने वाले बन जाओगे हम देते हैं मैं देता हूँ हम देते हैं सब बाते हम नहीं बताते हैं, हम सब बाते फेस्बूक में देलते हैं, हम यहाँ पर सब बाते नहीं बताते हैं, धिन्दोरा नहीं पीटते हैं, कि हम यह कर रहे हैं, लेकिन आज इसलिए बता है क्योंकि प्रभुका आत्मा नहीं बता है, अभी सई टाइम में यह टेस्टमनी देने का, हम देते हैं, हम अभी भी दे रहे हैं, इस तरहीं दे रहे हैं कि हमारे पास बहुत आ रहा है, नहीं, बहुत नहीं है, लेकिन फिर भी आ रहा है, लेकिन बहुत आए, थोड़ा आए, उससे लेना देना नहीं है, मेरी नजर पैसो पे नहीं रहती है, मेरी नजर ना, अपनी आखे पैसों पर नहीं लगाना नहीं तो लालच का पाप आजाएगा अपनी आखे हमेसा ये शुपर और परमेश्वर पर लगाना और पैसे को ना हमेसा यहां सर पर नहीं बैठाना ऐसे अलमारी के लॉकर में रख करके जमा होते जाओ धन बैंक में रख करके एक वचन मेरे पास एक वचन मेरे को अभी प्रभू याद दिला यह मेरे संदेश का भाग नहीं था लेकिन प्रभू जैसा बोलता है मैं वैसा बोलता हूँ देखो थेंको जीजस देखो निती वचन उसका ग्यारा अध्याए और उसका पहले 24-25 पढ़ो फिर 24 पढ़ेंगे तब समझ में आएगा ऐसे हैं जो छितरा देते हैं तो भी उनकी बढ़ती ही होती है और ऐसे भी हैं जो यथार्थ से कम देते हैं और इससे इनकी घटी ही होती है उदार प्राणी हस्ट पुष्ट हो जाता है और जो दूसरों की खेती सीचता है उसकी भी सीची चाएगी उदार प्राणी हश्ट पुष्ट होता है और जो दूसरों की मदद करता है जो दूसरों को पैसों से ब्लेस करता है या कपड़ों से या भोजन से ब्लेस करता है परवेश्वर कहता है तेरी मैस ही चूंगा तेरे को मैं कपड़े दूंगा तो जैसा करता है, तो जिस नाप से नाप है का मैं तेरली नापूंगा, उदार प्राणी हमेशा प्रॉस्पर रहता है, याद रखना, देने वाला प्राणी, बोने वाला प्राणी, हमेशा उदार प्राणी का मतलब, उदार प्राणी हस्ट पुष्ट रहता है, मतलब हस्ट अनाज रख छोड़ता है उसको लोग श्राब देते हैं परतो जो उसे बेच देता है उसको आशिरवाद दिया जाता है यहाँ पे लिखा हुआ है जो अपना अनाज रख छोड़ता है उसको लोग श्राब देते हैं लेकिन जो अपना अनाज देता है लगाते हैं, वही पैसे को हम कलीशिया की मदद करने के लिए कंगालों की मदद करने के लिए विद्वाओं की, अनाथों की मदद करने के लिए, जब वही पैसे को हम लगाते हैं, तो वही पैसा हमको प्रॉस्पर कर देता है संपन्य कर देता है आशिरवात देता है संसार में आपको ये भेद की बाद कोई नहीं बताएगा ये परमिश्वर ही बताता है भेद की बाद याद एकना जो अपना पैसा अलमारी में रख छोड़ता है अपनी अभिलाशाओं के लिए जो बैंकों में रख छोड़ता है और अपने पैसे से कोई भला काम नहीं कर रहा एक रुपे का भला काम नहीं कर रहा वो एक रुपे का परमिश्वर के लिए कोई सेवा नहीं कर रहा किसी के लिए कुछ नहीं कर रहा तो यहाँ पर बच्चन कहता है उदार प्रानी प्रॉस्पर होता है हस्ट पुष्ट होता है हम उदारी नहीं है तो कैसे उमीद कर ले परमेशन से कि उत्तम से उत्तम कि तो को समझ में आ रहा है आप रख छोलोगे तो वो श्राप होगा लेकिन उसको रखो मत प्रभू रखने के लिए नहीं दिया भलाई करो आपको एक बात बता रहा हूँ दिल का बात बता रहा हूँ प्रभू यहां पर उपस्तित है हमको जमील लेना है हमको चर्च बनाना है हम यहां पर किराय परें 21,000 रुपे किराय देते हैं अब याने वाले समय में 22,000 हो जाएगा हम किराय देते आपको मालो मैं, आ रहा है, बेट आ रहा है, दस्मान सारा आ रहा है, लेकिन आपको मैं बता दू, अगर सारे लोग देने लग जाएं तो फिर तो, लेकिन आपको बता रहो, सारे लोग नहीं देते, लेकिन परमेश्वर से लेना चाहूर चाहते, लेकिन देना नहीं चाहते, परमिश याला नहीं प्रवों आपको सचाई बता रहा हूं आपकोまぁ को परीवार है आर फेमली मेर स्पूरिच्ट आप आपसे है मैं परबेश र के सामने मैं रोता हूं मेरे को जमीन जाहिये मिरे के न ka तो लोगों के हिर्दे को खोल की वो दें प्रभू को खोल उलोगों के हिर्दे को देना सीखें प्रभू तबी तो उनके तबी तो हश्ट पुश्ट होंगे ना प्रात्ना होती है ठीक है ध्यान से सुनना लेकर उसके बाद में जब किसी को कलीशा के अंदर की बात कर रहा हू कलीशा के अंदर ही परदे के पीछे हम चुप करके कई लोगों का ہम financially support कर रहे है कलीशा के अंदर की बात कर रहा हूं हमारे कलीशा के अंदर ऐसे कई विश्वासी हैं जिनको problem हो रहा है हम financially उनको support कर रहे हैं और जब देता हुना तो यहां दर्द होता है मेरेको, रोना आता है, क्योंकि मैं इसलिए बोलता है प्रबु, मैं पाई पाई करके हम जमा कर रहे हैं ताकि हम जमीन लेंगे, चर्च लेंगे, लेकिन प्रबु तुने कहा, रख मत, भलाई कर, तु जितना देगा उतना बढ़ रख मत, भलाई कर, और देते हैं तो दर्द होता है, दोगे ना दर्द होगा, जब दर्द होगा तो समझ जाना आप आशिशित हो रहे हो, आप ब्लेस हो रहे हो, यह बात हम नहीं बताते हैं, यह बात नहीं बताते हैं, हर महीना पर मेश्र हम से करवा रहा ये काम, जबकि ह हमको जमा करना है अभी जमीन के लिए चर्च के लिए क्योंकि we are family इसलिए मैं खुल करके बात कर रहा हूं अपनी family से हमको चाहिए लेकिन उसके पहले क्या चाहिए उसके पहले मैंने एक चीज सीखा है उसके पहले परमेश्व का आत्मा ने एक चीज सीखा है तेरा चर्च, तेरा चर्च, मेरा चर्च, तेरा नहीं मेरा चर्च तो मैं बनाऊंगा तू केवल एक काम कर, तू मेरे लोगों को बना आप समझे नहीं परमेश्व ने कहा, तू मेरे लोगों को बनाने में परिश्रम कर अपना चर्च मैं बना दूँगा समझते तो जरूर ताली बजा के परमेश्वर की भहिमा करते